Good morning metro के यहाँ आए हैं महेश भट्ट, जो प्रेरणा दे चुके हैं बहुतों को। मैं एक ऐसी बात आपको बताऊंगी जिससे आप प्रेरणा मत लेना, और वो है कि इन्होंने स्कूल छोड़ दिया था। लेकिन बहुत सी और भी बातें हैं जिन्हें सुन के वाकई आपको लगेगा कुछ सीखना चाहिए। इनके पास भगवान ने एक बहुत बड़ी छतरी दी है और इस छतरी को ये और बड़ा बनाते रहते हैं और फिल्मों को उसमें लगाते रहते हैं और लोगों को लगाते रहते हैं, तो इसकी जो छाया है वो भी बढ़ती जाती है और उसके नीचे और लोगों को जगह मिलती है, पनाह मिलती है, कुछ सीखने को, कुछ सिखाने को, जीवन में आगे बढ़ने को। तो हम भी आगे बढ़ें और स्वागत करें आपका Mahesh ji. Good morning metro में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, thank you.
आपका बहुत बहुत स्वागत महेश जी। आपको निर्माता, निर्देशक और कुछ हद तक लेखक के तौर पे तो सभी लोग जानते हैं, लेकिन आपके बारे में कहा जाता है कि आप विचारों में और ज़िंदगी में खूब जिंदा दिल इंसान हैं। और मैं बातचीत शुरू करूं टेस्ट ऑफ डेथ से। टेस्ट ऑफ डेथ आपकी अ, किताब थी, यूजी कृष्णमूर्ति के साथ आपकी जो बातचीत थी, गुफ्तगू थी, उसको आपने रिकॉर्ड किया था। हिंदी, चीनी, जर्मन, अगर मेरी जानकारी सही है, उसमें अनुवाद हुआ।
जी जी जी।
तो ये दर्शन की तरफ आपका झुकाव कैसे, कब हुआ और ये सारी उम्र आपके साथ रहा है?
मुझे याद है बचपन में कुछ तीन चार साल की उम्र में मेरी माँ कहती थी कि तेरे अंदर ये फ़कीरों वाले जो अंदाज कैसे पता नहीं कहाँ से आ गए। एक टिल्ट था, नेचुरल टिल्ट। बचपन में मुझे याद है कि हमारे घर के आसपास एक शमशान घाट था, तो मैं वहाँ अक्सर जाकर बॉडीज़ को जलते हुए देखता था और पूछता था अपने आप से कि क्या ये जो कहते हैं कि ये आदमी जब मरता है तो ये जब धुआं ऊपर उठता है और जब ला, लास्ट फ्लेम डाइज, क्या ये वाकई आसमान में चला जाता है कि जल के राख हो जाता है, कुछ नहीं बचता उसका।
हम्म,
ये सवाल कहीं पर बचपन से ही मेरे अंदर कहीं पर बार बार अपना सर उठाता रहता। एक टिल्ट था, एक ऑब्सेशन थी टुवर्ड्स ऑफ डेथ, क्योंकि मुझे लगता कि ज़िंदगी के बारे में अगर आपको बात करनी है तो डेथ के बारे में आपको बात करनी पड़ेगी।
हम्म,
You can't describe one without the other.
हम्म, दोनों
और ये कहीं पर like a shadow it has been. और ये जब मेरा, मेरी मेरी मुलाकात यूजी कृष्णमूर्ति के साथ में हुई, क्योंकि मैं अपने स्पिरिचुअल बाजार से भी गुजरा, रजनीश जी के पास गया, पुस्तकें पढ़ी, मेडिटेशन की, मगर कहीं पर अंदर का जो भिखारी जो था, जो सवाल पूछता रहता था कि उत्तर उसे मिले नहीं।
जी,
और यूजी कृष्णमूर्ति से जब मेरी मुलाकात हुई तो उनसे मैंने इस विषय पे बहुत ही बहुत
गहरी बात की।
बातचीत की।
बहुत ही गहरी बात की।
आप
That has been reproduced in this book Taste of Death.
आपने अभी बात किया कि किस तरह से आप देखते थे शरीरों को जलते हुए, लेकिन असल ज़िंदगी में भी आपने लोगों को जलते हुए देखा है, आपने देखा है सितारों को उभरते हुए और फिर जल के ख़त्म हो जाते हुए। आपने अपनी ज़िंदगी में बहुत बदलाव लाए हैं। From being this big director you said चलो भूलो इसे और आगे चलो। तो ऐसे में इस बदलाव में कुछ मुश्किलातें तो आई होंगी, उनका सामना आपने स्मूथली किया कि अब भी मुश्किल लगता है?
मैंने एक बात नोट की है कि लोग actually when they say they frightened of death, they not frightened of death, वो जिंदगी से डरते हैं, जीने से डरते हैं।
क्या बात, बहुत खूब।
दरअसल हिम्मत जीने के लिए चाहिए। मौत के बारे में से, मौत से थोड़ी डरता, मौत का आइडिया नहीं है। You won't, won't be there to know what death is, क्योंकि जब, जब तक आप रहेंगे तो मरेगा कौन? तो मौत से आपका साक्षात का कन्फ्रंटेशन कभी होगा ही नहीं। लोग दर्द से डरते हैं और कहीं पर मुझे लगता है कि एक अनकन्वेंशनल लाइफ रही है दुनिया के डेफिनेशन से। विद्रोह किया मैंने स्कूल में, जैसे आपने शुरुआत में कहा है, वो स्कूल ड्रॉप आउट। अगर मैं शिक्षक की और प्रिंसिपल्स की और मेरे आसपास के जितने लोग थे उनकी सारी सारों की बात सुन लेता तो मैं शायद आज ये टेलीविज़न कैमरा के सामने बैठ ही नहीं पाता, क्योंकि मुझे लगता था ये जो कहते हैं और ये करते हैं उसके अंदर एक विरोधाभास है। There is a kind of a dichotomy. जो वैल्यू जो ये फ्लॉन्ट करते हैं इनकी ज़िंदगी में ऑपरेट करती नहीं है, और इंटीग्रिटी नाम की चीज़ कहीं पर है ही नहीं।
अच्छा, एक चीज़ मैं यहाँ जानना चाहूँगा कि शिवानी और मैंने आपसे बात की आपके दर्शन के बारे में, आपकी ज़िंदगी के बारे में, तो फिल्मों में भी उतार चढ़ाव आते हैं, जीवन में भी उतार चढ़ाव आते हैं, दोनों के उतार चढ़ाव को, दोनों के दर्द को, निराशा को जूझने के लिए आपका अपना मंत्र क्या है?
मैंने अभी एक दिल्ली हवाई अड्डे से यहाँ पर आते हुए अपने एक स्टूडेंट को, सूरज को, 16 साल का बच्चा जो फिल्म बना रहा हमारे एच I V AIDS से, उसको मैंने एक बात कही। मैंने कहा बेटा अगर कामयाब हो जाओ तो 24 घंटे उसका जश्न मनाना, 25वें घंटे में फिर से ज़िंदगी की मेन स्ट्रीम में उतर के काम करना शुरू कर देना। फेल हो जाओ तब भी 24 घंटे उसके उसको मोन करना, 24 घंटा intensely mourn your failure, intensely celebrate your success, but twenty fifth hour get into the mainstream of life.
क्या बात,
My definition has been courage और हिम्मत की जो डेफिनेशन है वो बहुत सीधी है। Fall down 10 times, get up 11 times.
आपकी फिल्मों के साथ भी ऐसा हुआ, flop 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 hit, अर्थ
जी जी हाँ, इतनी। और मैं कहता हूँ कि the mantra for success is double your rate of failure, double your rate of
क्या बात है।
काम करते जाओ।
failure and I guarantee you success. और जो आदमी फेलियर से डरता है उसका कुछ नहीं हो सकता। मैं कहता हूँ you should reward failures, you should reward successes, you should punish non performance. जो आदमी परफॉर्म नहीं करता उसको आप पनिश करना चाहिए।
वैसे आप तो किसी को स्कोप ही नहीं देते कि वो परफॉर्म ना करें, क्योंकि चाहे आपके भाई हों, आपकी बेटी हों या आपके दोस्त हों, आप सभी को कहते हैं चलो चलो काम करो और मैं तुम्हारी मदद करता हूँ।
अच्छा,
जी,
तो ये मदद करने का सिलसिला फिल्म इंडस्ट्री में इतने बड़े Director बनने के बाद आपने शुरू किया कि बचपन से ही ये आपका तरीका था?
मुझे एक बात का एहसास था कि कहीं एक एक दरगाह था, महीम दरगाह के आसपास एक फ़कीर मिलता था, वो मुझसे बार बार एक बात कहता था, बेटा कि मोमबत्ती से दूसरी मोमबत्ती में अगर आप रोशनी प्राप्त कर लें तो उसकी उसकी रोशनी कम नहीं होती मगर वहाँ का अंधेरा कम हो जाता है।
तो रोशनी दुगनी।
You know I feel के कहीं पर आपके आसपास आपके जो जूनियर्स हैं, आपके जो अपने हैं, अगर वो खुद पावरफुल हो जाएं तो it contributes to the general wellbeing. और असली लीडर जो है Is not known by the number of followers but the number of leaders he creates.
क्या बात है। महेश जी, इसी से जुड़ी एक चीज़ मैं और जानना चाहूँगा कि फिल्म इंडस्ट्री में आपके सामने कहने वाली बात नहीं है, आपकी <clears throat> बहुत इज्जत की जाती है क्योंकि आपने बहुत से लोगों को डायरेक्शन का मौका दिया, बहुत से लोगों को अभिनय का मौका दिया।
जी।
तो जब कोई अभिनेता आपका दरवाज़ा खटखटाता है, जाहिर है इतने बरसों में हज़ारों लोगों ने आपका दरवाज़ा खटखटाया होगा, और आप उसमें से, उस भीड़ में से किसी एक को चुनते हैं और उसे पर्दे पर पेश करते हैं, तो क्या देखते हैं उस शख्स में?
बहुत मुश्किल है समझाना चाहिए कि वो महक क्या होती है एक व्यक्ति की, वो क्या होता है, वो why do you fall in love, fall in love with one person, वो क्या होता है किसी के, हाँ, you fall in, yes you do.
Do you only one? हाँ,
I mean I would say you, you, you get, मैं कहता हूँ कि you fall in love with one person, you may have relationship with several.
Shivani बात को दूसरी तरफ ले जाए।
और इश्क तो होता है, जैसे मेरा इश्क अगर if I have to reduce my life to an affair, I would say the major love of my life was my mother. मेरी माँ से ज़्यादा, she was the divine. उसके बाद में UG Krishnamurthy. These are the principal loves. The romantic love, तो of course, there was my first wife, there was my second wife, and there was a woman who with whom I fell in love, and जिसकी वजह से अगर वो ज़िंदगी का हादसा नहीं होता तो शायद अर्थ नहीं बनती। <laughs> तो बहुत लोगों का योगदान है जीवन में। मगर coming back to the point, I feel के जैसे अनुपम खेर साहब आए थे, घंटी बजी, एकदम चेहरा था इतना ईमानदार, इतना सिंसियर, इतना हंग्री। नदीम श्रवण, हाँ, भूख, भूख।
हंग्री।
काम करने की भूख।
मैं कहता हूँ कि एक मर्तबा लोगों के दिलों में आप प्यास जगा दीजिए, बस पानी तो अपने आप वो खुद, खुद ढूंढ लेता है। प्यासे लोग, अनु मलिक हो, नदीम श्रवण हो, अनुपम खेर हो, संजय दत्त रॉकी के बाद में बिल्कुल जैसे वो एक भूखा आदमी था। नाम में जब उसको कामयाबी मिली तो उसको लगा कि कहीं जहाँ पर जाकर एक बहुत लंबे सफ़र के बाद में एक छाँव मिली जिसके यू नो बैठ के उसने सांस ली।
जी।
तो होता है, at times you go wrong, at times you are right.
पर इस ज़िंदगी में इतने प्रेशर्स होते हैं फिल्मी दुनिया की ज़िंदगी में कि ड्रग्स और इस तरह की डिस्ट्रैक्शंस भी जीवन में आने की जो पॉसिबिलिटी होती है ज़्यादा होती है। तो ऐसे में आपके
That's a part, that's a part of being human. इंसान होना मतलब यही है, you are vulnerable to all those, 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 those attacks of drugs and alcohol and, uh, extra marital affairs. ये सब जीवन
और
आप ऐसे बोल रहे हैं
जिंदा।
उसमें से निकलना कैसे?
और मुझे लग रहा है कि फिल्म बन रही है आपकी
ह्यूमन,
हाँ जी
आंखों के अंदर।
ह्यूमन तो है, लेकिन आपने थोड़ी देर पहले जिक्र किया था कि ज़िंदगी में अगर कोट अनकोट एक हादसा ना हुआ होता तो अर्थ ना बनी होती।
जी,
जब अपनी ज़िंदगी या किसी और की ज़िंदगी के हादसों को आप पर्दे पर उतार देते हैं या कागज़ पर उतार देते हैं, तो क्या वो हादसे से छूट जाना भी है?
कहीं पर आप मुक्त हो जाते हैं, कैथार्सिस का एक एहसास होता है। मगर वो कहते हैं ना, एक कड़ा दर्द जो गीत में ढलता ही नहीं, दिल की तारीकियों से उतरता ही नहीं।
क्या बात, क्या बात।
हाँ।
कहीं पर आपको लगता है कि आपने ढाई घंटे की अगर फिल्म बना दी है तो आप मुक्त हो गए, नहीं। सपनों में वो बात, वो साए फिर घेरते हैं आपको।
माफ़ी चाहूँगा, लेकिन आपकी ज़िंदगी का वो कड़ा दर्द जो गीत में उतरता ही नहीं, आ, वो क्या है? उसकी छाँव अगर थोड़ी सी बताएं।
देखिए, एक जो मैंने अपने फॉर्मेटिव ईयर्स अपनी जो मदर के साथ में गुजारे हैं, वो एक शिया मुसलमान औरत एक ब्राह्मण आदमी के साथ में उनका रिश्ता था, शादी नहीं की थी उन्होंने, और हम एक ऐसे इलाके में रहते थे जो प्रिडोमिनेंटली बहुत ऑर्थोडॉक्स हिंदू थे। कहीं पर उसने अपना जो वजूद छुपाया दुनिया से, कहीं पर एक सहमी हुई आवाज़ उसकी, डरी हुई औरत, कहीं पर मैंने वहाँ पर देखा कि मेरे अंदर एक विद्रोह जागा और मुझे लगा कि कि दुनिया जो है आपको मैनिपुलेट करती है उस हर उस बात से जो आप छुपाते हैं।
हम्म,
They manipulate you from your shame. इसलिए कहीं पर मैंने कहा कि hang it on the trees, this is what my life is.
और हमारी ज़िंदगी मैनिपुलेट होती है पता है किस चीज़ से? घड़ी से।
टाइम से।
हम्म।
समय आ गया है आपसे विदा लेने के लिए और धन्यवाद कहने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद अपने जीवन के अंश हमारे साथ बांटने के लिए।
Thank you, thank you.
जाते जाते दो लाइनें आप गुनगुना देंगे किसी भी मनपसंद गाने की।
तेरी कायनात में खुदा मेरा दिल कहीं भी लगा नहीं, जो तसल्लियाँ मेरे दिल को दे मुझे ऐसा कोई मिला नहीं। तेरी कायनात में खुदा। Thank you.
बहुत बहुत धन्यवाद।